बजनलाल शर्मा मुख्य मंत्री होंगे अगले राजिस्थान के ये ख़बर पकीस वक्त मिल रही है यानिकी जो माना जा रहा था ब्रामन चेहरे पर भरोसा जताया जा सकता है यही अप सामने आ रहा है सबसे बड़ी खबर भजन लाल शर्मा राजस्थान के नए मुख्य मंत्री होंगे भजन लाल शर्मा का नाम यहां पर तै हो चुका है बिल्कुत चार बच के अठारा मिनट और इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है राजस्थान में CM के नाम को लेकर जो सस्पन्स था वो खत्म हो चुका है इसमें वो नाम फिलाल उस लिस्ट में नहीं था यानि BJP ने एक बार फिर से सब को चुकाया है मध्यप्रदेश और चटीसगर की तरही राजस्थान में भी आपको बता दे कि अलग नाम यहां पर सामने आया है सांगा नेर से विधायक है और इन्हें अब राजस्थान के मुख्यमंत्री पद की कमान सौपी गई है तो आखरका राजस्थान की गद्धी पर कौन जनता का सेवक बनकर राज करेगा बतोर मुख्यमंत्री वो सामने आ चुका है भजनलाल शर्मा के नाम पर मुहर लगी है जो महमन्तन हुआ जो पैठक यहां पर हुई आखरकार वो चेहरा राजस्थान की जनता के सामने आ गया है देश की जनता के सामने आ गया है भजनलाल शर्मा के तौर पर सांगा नेर से विधायक है भजनलाल शर्मा और ये बहुत बड़ी खबर है आपको बता दे इस बार अशोक लाहोटी का टिकेट काटा गया था भजनलाल शर्मा पर भरोसा जताया गया था अब ऐसे में यही स्ट्राटेजी जरूर भारते जनता पार्टी की रही होगी आपको मैं ये भी बता दूँ है कि एक बार फिर से ये तस्वीर जरा पहले देख लीजे भजनलाल शर्मा ये नए मुख्य मंत्री होंगे राजस्तान के रक्षा मंत्री राजनास तिंग जोने परिवेक्षक बता और नियुक्त किया गया अब नए मुख्य मंत्री का वहाँ पर स्वागत किया जा रहा है भजनलाल शर्मा को इस बार कमान स्वापी गई है और बीजे पी ने एक बार फिर से सब को सर्प्राइस कर दिया है ये कहा जा रहा था कि सामाने वर्ग से कोई हो सकता है लेकिन नाम किसका होगा इस पर लेकर सस्पेंस काफी ज्यादा था और अब ये सस्पेंस पूरी तरह से खत्म हो चुका है आपको बता दे कि राजस्थान बीजे पी के महा मंत्री है भजनलाल शर्मा और उन्हें राज ने आ चुका है जो सर्व सहमती से सर्व समती से आखरकार अब जनता के बीच में बतार मुख्यमंत्री होगा और जैसा कि हम ये भी मान रहे है कि बीजे पी अगर किसी का नाम यहां पर सामने लाती है तो वो एक रणनीतिक तहट पर जनता की स्वीकारिता और विधाई की कै सी रही है क्या उसका पूरा एतिहासिक सियासी सफर रहा है सब कुछ देखा जाता है तो यह कस्वीरे आपकी टीवी स्क्वीन पर इस वक्त हम आपको दिखा रहे है भजनलाल शर्मा जिन्हें नियुक्त किया गया है मुख्यमंत्री राजिस्थान के लिए एक बार फिर से ये भी साफ हो गया कि संग से जो जुडाव रखता है और ये वो चेहरा है भजनलाल शर्मा जो संग से भी लंबे समय से जुड़े हुए है विचारधारा को देखते हुए भी जरूर उनके नाम का एलान किया गया होगा लेकिन वहाँ पर जरूर वो क्या कहते हैं वो मुख्यमंत्री बनाए जाने के बाद उनका क्या कहना है ये भी सुनने के लिए वहाँ पर पत्रकारों का भी जमावड़ा है लेकिन थोड़ी देर के बाद उनका रियाक्शन भी जरूर यहाँ पर सामें आए